और इस बीच आम आदमी पार्टी की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है, सीधा रुख करते हैं।
उनको तो वो क्लीन चिट देते जा रहे हैं और जो भी उनकी इस तानाशाही का विरोध कर रहे हैं उनके साथ वो अन्याय, अत्याचार और उनको गिरफ्तार करते जा रहे हैं। Arvind Kejriwal जी को फ्रॉडुलेंट तरीके से कल गिरफ्तार किया है। हमें न्यायपालिका पर, न्याय व्यवस्था पर पूरा भरोसा है। देरी हो सकती है, लेकिन अंत में न्याय जरूर मिलेगी और जीत सच्चाई की होगी। हमने शांतिपूर्ण तरीके से पूरे देश में आज भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन के लिए कॉल दिया था। दिल्ली में जिस तरीके से ये पुलिस का दुरुपयोग कर रहे हैं वो अकल्पनीय है। मुझे नहीं लगता कि भारत के इतिहास में, राजनीतिक इतिहास में ऐसा कभी हुआ होगा। सारी नेताओं को कल रात से ही उनके घर में हाउस अरेस्ट कर लिए। सुबह-सुबह जो अपने घर से आम आदमी पार्टी ऑफिस के लिए निकल रहे थे उनको गिरफ्तार कर लिए। हम शांतिपूर्ण तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे थे। शांतिपूर्ण तरीके से प्रोटेस्ट करना हमारा अधिकार है, हमारा मूलभूत अधिकार है। मोदी जी को शांतिपूर्ण तरीके से प्रोटेस्ट भी बर्दाश्त नहीं होता है। उनके मन में इतनी नफरत है कि एक एक कार्यकर्ता को, एक एक वॉलंटियर को, एक एक लीडर को वो गिरफ्तार कर रहे हैं। उनको इतना डर क्यों है? वो इतना डरते क्यों हैं? नरेंद्र मोदी जी दो तरह से ऑपरेट करते हैं। ऊपर से तो वो कहते हैं कि देश में अमृत काल है, ऊपर से तो वो कहते हैं बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, कई बारी बड़ी अच्छी-अच्छी बातें करते हैं। लोगों को लगेगा कि यार ये तो कितनी अच्छी बात कर रहे हैं देश के लिए, लेकिन अगर उनके कामों और कारगुजारियों को आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि उनकी सारी भाषा, सारी बोली वो दिखावे के लिए एक छद्म है, झूठा है, फर्जी है। और सच्चाई क्या है? सच्चाई उनके काम है जो वो कर रहे हैं। जिस तरीके से अघोषित आपातकाल की परिस्थिति उन्होंने इस देश में ला दी है।
तो आम आदमी पार्टी लगातार सवाल उठा रही है Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी पर और ये कह रही है कि ये दौर आपातकाल जैसा लग रहा है जिस तरह से किया गया है।